ठीक।
अब एक नया पेज ले लें, ऊपर लिखो, अब हम rahu और ketu का अध्ययन करते हैं।
Yes sir.
लिखो study of Rahu and Ketu, underline कर दें।
Yes sir.
देखें rahu और ketu जो हैं, लिख लो, Rahu and Ketu offer the result, Rahu and Ketu offer the result of its sign lord and star lord. Cuspal कुंडली के अंदर जो rahu और ketu हैं, ये अपने राशि स्वामी का फल देंगे और अपने नक्षत्र स्वामी का फल देंगे।
Yes sir. Yes sir.
इसका मतलब जब rahu या ketu अपीयर होंगे तो सर वो तीन ग्रहों का फल देंगे।
Yes sir.
अच्छा, अब सर rahu और ketu को पढ़ने का ढंग भी दो अलग-अलग हैं। लिखो नंबर वन करिए, How, how Rahu and Ketu will offer the result, how Rahu and Ketu will offer the result when it appears as, when it appears as the star lord of a planet, when it appears as the star lord of a planet.
हाँ। आओ।
Star lord का मतलब क्या है? इन्वॉल्वमेंट, ब्रैकेट में, ब्रैकेट में कर ले इन्वॉल्वमेंट प्लेनेट,
नक्षत्र। Yes sir.
और sub lord of a planet, bracket में क्या करेंगे? कमिटमेंट।
Commitment.
लिखो और sub lord of a planet, bracket में कमिटमेंट प्लेनेट,
Yes sir.
और the sub sub lord of a planet, bracket में क्या करेंगे? Final confirmation.
Final final confirmation.
ठीक है सर। Rahu and Ketu हमने कहा दो प्रकार से फल देंगे।
Yes sir.
पहला तो यह है कि वो जब rahu और ketu किसी ग्रह के star lord, sub lord, sub sub lord बनेंगे, कहने का मतलब वो इन्वॉल्वमेंट प्लेनेट बनेंगे या कमिटमेंट बनेंगे या फाइनल कंफर्मेशन बनेंगे, तो वो एक प्रकार से फल देंगे।
Yes sir. हाँ सर।
ठीक है, पहले इसको पढ़ेंगे, दूसरा फिर बाद में करेंगे। तो मैं अभी आपके साथ एक चार्ट शेयर करता हूँ, इसी मोमेंट का ले लेते हैं।
ठीक।
ये देखिए मैं आईपी दबा रहा हूँ, इंस्टेंट प्रश्न, तो ये अभी का चार्ट बन गया, इसी में हम rahu और ketu का अध्ययन कर लेते हैं।
ओके सर। ठीक है सर, ठीक है।
अब देखें, हमने कहा how Rahu and Ketu will offer the result when it becomes the star lord of a planet.
Yes sir.
Star lord का मतलब ये प्लेनेट बनेंगे जब, ठीक है। अब सन से ketu तक देखिए, सन से ketu तक देखें, कौन सा ऐसा प्लेनेट है जो rahu या ketu के स्टार में है?
Yes.
Sir रा, rahu का वीनस एंड मार्स एंड हाँ।
नहीं नहीं, देखें rahu जो है वो वीनस और मार्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। rahu ने वीनस और मंगल का फल देना है और ketu ने मार्स और मरकरी का देना, ये याद रखना।
Yes sir. Yes sir.
आप, आपको यही देखना है।
Yes sir, yes. ठीक है सर, ठीक है।
अच्छा, अब मैं ये पूछ रहा हूं, सन से ketu तक ऐसा कौन सा प्लेनेट है जो rahu या ketu के नक्षत्र में है, इन्वॉल्वमेंट प्लेनेट बनता है जो?
Sir Jupiter is in Rahu सब
ना ना, मैं स्टार की बात कर रहा हूं, इन्वॉल्वमेंट प्लेनेट की
स्टार स्टार में नहीं है सर, कोई भी नहीं है।
हैगा। ध्यान से देखो, rahu या ketu के स्टार में एक प्लेनेट है।
सर rahu और ketu का भी
सर ये देखो ना, ये मंगल है, मंगल के स्टार में है,
Mercury, Mercury, Mercury. Yes sir, yes sir, yes sir, yes yes sir.
यही तो कह रहा हूं। लिखो in example chart, in the example chart Mars, Mars को पढ़िए। अब मार्स को कैसे पढ़ेंगे? मार्स एरो,
Mars,
मंगल को पढ़ा मार्स एरो,
Ketu,
लिखें एरो ketu. रुक जाइए, अब ketu लिख लिया।
yes sir, yes sir,
हमने कहा rahu और ketu ने अपने राशि स्वामी और अपने नक्षत्र स्वामी का फल देना है।
yes sir.
अब यहां देखिए ketu किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सी राशि में है? मंगल की राशि स्कॉर्पियो में है और मरकरी के स्टार में है।
Mangal, yes sir, yes sir.
तो ketu ऑब्लिक कर दें, स्लैश कर दें, Ketu slash
Mars,
Mars slash Mercury.
yes sir.
फिर डैश करिएगा, मार्स किसके सब में है?
Mars is Mercury sir sir.
लिखो डैश मरकरी डैश मून, ठीक है।
Yes sir.
अब देखिए जब मंगल ketu के नक्षत्र में आया और ketu मार्स और मरकरी को रिप्रेजेंट कर रहा है,
Hmm hmm yes sir,
तो हमने Ketu oblique Mars oblique Mercury कर दिया,
yes sir,
ठीक है ना। अब जरा डेफिनेशन लिख लें, इसको पढ़ेंगे कैसे।
yes sir.
लिखो Mars in Ketu star,
Mars in
Mars in Ketu star
Ketu star, yes sir.
is as good as
Is as as good as
Mars is in Mars star,
Mars is in
Mars is in Mars star.
Mars star. Yes sir.
Sorry, दो नंबर लिखिए, दो number. Mars in Ketu star
Mars in Ketu star
is as good as
Is as good as
Mars is in Mercury star,
Mars is.
Mars is in Mercury star.
Yes sir.
अब जरा देखिए, हमने कहा भाई मंगल जैसे ketu के नक्षत्र में है, मंगल इसी प्रकार मार्स के स्टार में भी है।
Hmm. Yes sir.
क्यों? ketu मंगल को रिप्रेजेंट कर रहा है और वो स्टार लॉर्ड पर, और मार्स जैसे ketu के स्टार में, मार्स ऐसे मरकरी के स्टार में भी है।
Yes sir. Hmm. Yes sir.
अच्छा, अब इसके साथ थोड़ा पीछे चलते हैं। जब हमने पोजिशनल स्टेटस पढ़ा था,
Yes sir.
पोजिशनल स्टेटस में हमने तीन कंडीशनें बताई थी। हमने कहा था चौथी कंडीशन जब rahu और ketu का अध्ययन करेंगे उसमें पढ़ाएँगे।
Yes sir. Yes sir.
अभी इस केस में चौथी कंडीशन लग गई है। देखो मार्स ketu के स्टार में है,
Correct, correct sir, correct.
अगर मार्स ketu के स्टार में है तो मार्स मार्स के स्टार में भी है,
Yes sir. Yes sir.
तो वो अपने स्टार में आ गया मार्स।
Yes sir. Yes sir. PS apply.
ये चौथी, ये चौथी, ये, ये चौथी कंडीशन है।
Yes sir. Yes.
ओके, समझ गए
समझ गए सर, समझ गए। Yes sir.
पोजिशनल स्टेटस की चौथी कंडीशन। ओके, अब ये आपने लिख दिया कि मार्स जैसे ketu के नक्षत्र में है, मार्स ऐसे मरकरी के स्टार में भी है, मार्स के स्टार में भी है।
Yes sir. या
ठीक है, अब लिंकेज भी और बना लीजिए साथ में।
यस यस
भाई मंगल ketu के स्टार में है, अब ketu को एक से लेके बारहवें हाउस तक सब सब लॉर्ड देखो कहाँ अपीयर हो रहा है, एज अ साइन लॉर्ड, यहाँ देखिए as a star sub and sub sub, linkage बनाना भी सीख रहे हैं साथ में आप।
यस सर.
अब ketu को एक से बारह तक देखिए कौन कौन सी कस्पल पोजीशन में अपीयर हो रहा है। एक में नहीं है, दो में नहीं है, तीन में, चार में, पांच, छह में है।
छह मई सर,
लिख लीजिए ketu छह में, सात में नहीं है, आठ में नहीं है, नौ में नहीं है, बारह में है।
छह महीने, बारह मई sir. Yes sir.
और ketu कौन से भाव में बैठा है इसका रेसिडेंट लिया जाएगा।
Yes sir. Ketu is in ninth house.
लिख लो ketu नौ में, छह नौ बारह कर दे।
Yes sir.
अब ketu ने किसका फल देना है?
मा Ketu is representing Mars.
Mars.
Mars. Yes sir.
Ketu ने मंगल का फल देना। अब मार्स को एक से बारह तक देखें,
Mars, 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 Mars in third.
हाँ मार्स दो में भी है,
Mars, हाँ मार्स दो तीन, आ, Mars ninth
हाँ ओके,
and Mars
और कहीं नहीं है। मार्स लगन में बैठा हुआ है तो वो ले लें, एक कर दें और एक दो तीन और नौ।
नहीं है। Yes and now. Yes sir.
अब मा-, अब अगर मार्स ketu के नक्षत्र में है तो मार्स मरकरी के नक्षत्र में भी है।
Yes sir. Yes sir.
Similarly Mercury की कस्पल पोजीशन नोट करें, कौन कौन सी कस्पल पोजीशन में है।
Mercury is in one, Mercury is in
okay, चार में है,
four, four, हाँ चार, मरकुरी इन छः,
हाँ लिख दो।
Mercury,
सात में भी है।
yes sir, Mercury one, Mercury
Mercury is in one, Mercury four, Mercury six, Mercury seven.
four six seven, yes sir.
आगे देखें,
Mer-, Mercury in twelve,
नौ में भी है, दस में भी है,
हाँ नौ, नौ एंड ट्वेल्व, हाँ yes sir, yes sir,
sir सब में देखना है, नौ दस में भी है
yes sir, yes sir, yes sir,
और बारह में भी है।
yes sir,
mercury बैठा कहाँ है?
Mercury in eleventh house sir,
लिख दें यार। अब देखें इन तीनों को क्लब कर देना है, एक से बारह तक जो जो हाउस आ रहे हैं, समझ गए ना अब।
yes sir. हम्म, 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 समझ गए सर,
अगर, अगर देखो एक ही प्लेनेट होता ketu तो वो केवल, अ, वो कहाँ रहता, वो छह नौ बा-, छह नौ बारह में रहता।
यस सर,
इसका बेनिफिट क्या हुआ, ketu वो जब मंगल और मरकरी को रिप्रेजेंट कर रहा है तो हाउसेस बढ़ गए हैं,
बढ़ गए सर, यस सर,
ये बेनिफिट है इसका,
यस सर,
ठीक है। तो इसी प्रकार आपने कहा मार्स ketu के स्टार में और मरकरी के सब में, अब मरकरी की कस्पल पोजीशन लिख दे, अभी नोट किया वहां से, वहां से आप कॉपी कर रहे हैं।
मर, यस सर,
और शिव जी जो एक बार प्लेनेट पढ़ लो उसको याद भी रखा करो, अपनी वोकेबलरी भी बढ़ेगी आपकी।
yes sir, yes sir,
mercury की कॉपी कर दें, मरकरी कहाँ था, एक में था, चार में था, छह में था, सात में, नौ में, दस में, बारह में, ग्यारह में।
yes sir, yes sir. Now moon,
similarly moon को पढ़िए, मून कौन कौन सी कस्पल पोजीशन में अपीयर हो रहा है,
moon is first, moon first, first and पाँच
पांच में है, आठ में है,
आठ में है,
दस और ग्यारह में है,
दस और ग्यारह, यस सर।
ठीक है जी। अब मून का रेसिडेंट लेंगे आप?
मून का रेसिडेंस नहीं ले सकते सर,
नहीं ले सकते क्योंकि इसका पीएस नहीं है।
यस नहीं है, yes sir,
Okay, very good, very good. अब नंबर दो कैटेगरी करिए। अब शिव जी सन से ketu तक कोई ऐसा प्लेनेट ढूंढिए जो rahu या ketu के सब में हो।
यस सर। Rahu का सब में जुपिटर है सर,
हाँ वेरी गुड, दो प्लेनेट, तीन है रादर। जुपिटर भी rahu के सब में है, rahu भी rahu के सब में है, ketu भी rahu के सब में है।
yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
चलिए एक किसी को ले लें, जुपिटर को ले लें, लिखो जुपिटर, लिखो ऊपर हेडिंग दें Rahu and Ketu as the commitment planet. Rahu number दो करिए, इसको दो नंबर कर दें, Rahu and Ketu as the sub lord, sub lord of a planet, bracket में करते हैं कमिटमेंट प्लेनेट, ठीक है। Rahu and Ketu as the sub lord of a planet, okay.
बारह बजे यार क्लास में हूँ। ओके जी, लिखो। Rahu and Ketu है the sub lord means commitment planet.
Yes sir. Yes sir.
अब जरा करिए, आपने कहा जुपिटर जो है, लिखो जुपिटर एरो, क्या लिखेंगे?
Jupiter arrow moon
हाँ, moon dash,
Rahu, Rahu,
moon dash करिए।
हाँ sir, Rahu,
हाँ, अब Rahu किया आपने तो ऑब्लिक करिए। भाई Rahu आ गया तो Rahu किसको रिप्रेजेंट कर रहा है?
Rahu Venus and Mars,
लिखते हैं Rahu oblique Venus oblique Mars
Mars, yes sir.
dash
Dash Ketu,
लिख दें Ketu. अभी Ketu को छोड़ दें, अगली बारी पढ़ेंगे इसको।
ठीक है सर।
अब आपने कहा जुपिटर जो है वो Rahu के सब में है और मून के स्टार में। अभी आपने देखो, लिखो इसकी कस्पल पोजीशन लिखो। जुपिटर मून स्टार में, मून कौन कौन सी कस्पल पोजीशन में अभी आपने नोट किया, वहां से कॉपी कर दें। सर मून अभी देखा ना आपने कौन कौन सी कस्पल, दोबारा देख लो,
यस सर। हाँ हाँ, one five eight ten eleven, yes sir.
लिख दें one five eight ten and eleven. Moon resident कहाँ का है?
हाँ
अब ये स्टार लॉर्ड है तो इसका रेसिडेंट लिया जाएगा।
yes sir. Moon first house sir.
कौन से भाव लिख दो, फर्स्ट आया हुआ है पहले ही।
Yes sir. हाँ
ओके, अब गुरुजी जुपिटर Rahu के सब में है, कमिटमेंट Rahu ने करनी है।
yes sir.
अब Rahu को एक से बारह तक देखें कौन कौन सी कस्पल पोजीशन में है।
Rahu, Rahu in fourth,
हाँ
Rahu, Rahu in seventh,
लिखें फोर सेवन,
four seven,
हम्म
Rahu four, four seven, eleven and twelve.
लिखें four seven eleven and twelve, बिल्कुल सही।
Yes sir.
अब सर Rahu का रेसिडेंट लेवल लेंगे आप,
Rahu का ले लेना पड़ेगा ना सर, डेफिनेटली।
लेना पड़ेगा, उसका पोजिशनल स्टेटस है।
हाँ, Rahu is in third house,
जरा देखिए Rahu कौन से भाव में बैठा है, लिखो थर्ड और रेड और, ये फायदा हुआ पोजिशनल, ठीक है।
third third house.
तो Rahu जो है वो तीन चार सात ग्यारह और बारह में आ गया है।
Yes yes sir.
ओके, अब Rahu ने किसका फल देना है?
Yes sir.
वीनस का। आपने Rahu ऑब्लिक वीनस किया हुआ है ना,
Hmm हाँ सर, हाँ।
हाँ, अब वीनस को देखें एक से बारह तक।
Venus, yes Venus, yes sir. Venus in third, Venus in fourth,
हाँ
third four, third four, five,
हाँ, तीन चार पाँच, तीन चार पाँच, उसके बाद आठ
आठ आठ आठ आठ, यस सर, और दस, और दस सर, यस सर।
और दस लिखे। हाँ, अब वीनस का रेसिडेंट लेंगे आप?
वीनस का लेऊँगा सर, पीएस है।
ले, कहाँ बैठा है वीनस?
Venus in tenth house, tenth already आया है।
आ, आ गया। अब सर rahu ने फल देना मंगल का, मंगल को देखें एक से बारह तक।
यस सर। Mangal second, Mangal third, सेकंड थर्ड, दो तीन, दो तीन नाइन,
हाँ, दो तीन लिखो, दो तीन नौ, दस ग्यारह बारह में नहीं है।
नौ, यस। नहीं है, नहीं सर।
अब मंगल का रेसिडेंट लेंगे आप?
मंगल के लेऊँगा ना sir, first residence.
okay, लिखो वन।
Yes sir.
Okay जी, बहुत बढ़िया सर।
हम्म
अब पढ़ा आपने जुपिटर ketu के सब सब में है, ketu का लिख लें। ketu छह में देखा था आपने, बारह में देखा था आपने, छह और बारह लिख दें।
हम्म यस सर।
तो जब rahu या ketu किसी ग्रह के सबलॉर्ड बनेंगे, कमिटमेंट प्लेनेट बनेंगे, तो गुरुजी उनको इस प्रकार पढ़ा जाएगा।
ठीक है सर, ठीक है।
अब तीसरा लिखिए नंबर तीन,
हम्म।
Rahu and Ketu, Rahu and Ketu as the sub sub lord of a planet,
Rahu and
Ketu as
Ketu
the sub sub lord of a planet, bracket में करते हैं फाइनल कंफर्मेशन प्लेनेट।
सब,
rahu और ketu जब सब sub lord बन के आएँगे, किसी ग्रह के फाइनल कंफर्मेशन प्लेनेट बनेंगे, तो उनको कैसे पढ़ा जाएगा?
Yes sir.
Okay, underline कर दें इसको।
हम्म
अब ऊपर आइए जी, प्लेनेट पोजीशन चार्ट में देखिए कौन सा ऐसा सन से ketu तक देखें,
हम्म
कौन सा ऐसा प्लेनेट है जो rahu या ketu के सब सब में है?
सन rahu का,
सन है, लिखें सन,
यस सर।
एरो का निशान मारिए।
सन को लिख, सन को लिखो सर.
हाँ लिखो सन, एरो का निशान मारिए।
Yes sir, sir, yes sir,
ये क्या नाम है आपका शिव जी, जो मैं पढ़ा रहा हूँ समझ आ रही है ना आपको सर?
yes sir. हाँ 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 सर, yes sir,
और जहाँ समझ नहीं आए सर दोबारा तिबारा पूछिएगा, क्योंकि एक कॉन्सेप्ट के क्लियर होना बहुत जरूरी है।
yes sir, yes sir.
Okay, sun arrow का निशान मारिए, कैसे पढ़ेंगे सन को?
Hmm Sun is in sun star and Mercury sub and Rahu sub sub.
very good, बहुत बढ़िया। Sun is in sun star, Mercury sub and Rahu sub sub. अब सन को एक से बारह तक देखिए कस्पल पोजीशन में,
Sun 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 is in third.
सन तीसरे में नहीं है सर, सन दो में है।
Sun is in third. Sorry sorry sir, हाँ दो में सर, सॉरी दो,
लिखें सन इज इन टू,
टू and and sun is in six.
आगे देखें, लिखो six,
Yes sir. Sun is in seven.
Very good, दो छः सात,
Yes sir.
आठ में नहीं है, नौ में नहीं है, दस में नहीं है, ग्यारह में नहीं है, बारह में नहीं है।
दो में नहीं नहीं है सर.
सन बैठा कहाँ है? क्योंकि ये स्टार लॉर्ड है तो इसका रेसिडेंट लेना होगा।
Eleventh.
Tenth,
Yes sir. Tenth, sorry, tenth, yes.
हाँ दसवें में है, ग्यारहवें में नहीं, लिखो टेंथ।
Yes sir, tenth, tenth.
हाँ इसका मतलब सन सन स्टार में आ गया तो सन दो में, छह में, सात में, दस में अपीयर हो गया, इसकी इन्वॉल्वमेंट हो गई।
Yes sir.
सन किसके सब में है?
Sir Mercury के सब में सर.
हाँ अब मरकरी की पोजीशन नोट कर लें।
Mercury one four one four one four,
हम्म एक में है, चार में है, उसके बाद
छह में है,
वेरी गुड, सात में भी है,
सात में भी है।
सात में है, आठ में नहीं सर,
हाँ भाई सात में सर, नौ में भी है।
हाँ नौ में है, दस में है, बारह में है।
यस, दस में बारह। Yes sir.
अब मरकरी का रेसिडेंट लेंगे आप
मरकरी, हाँ सर लेंगे eleventh house.
Eleventh house, okay जी।
Yes
अब सन फाइनली rahu के सब सब में आ गया।
yes sir.
Rahu आपने लिखा हुआ है, वहां से नकल मार दें, उसकी कॉपी कर दें।
Yes sir.
इस प्रकार rahu और ketu फल देंगे सब, जब वो किसी ग्रह के स्टार लॉर्ड बनेंगे या सब लॉर्ड बनेंगे या sub sub lord बनेंगे।
Yes sir.
या, या इसको दूसरे मतलब है कि वो जब इन्वॉल्वमेंट प्लेनेट बनेंगे तो कमिटमेंट बनेंगे और फाइनल कंफर्मेशन बनेंगे, तो वो इस प्रकार फल देंगे।
Yes sir.
कोई डाउट है इसमें?
नहीं बिल्कुल नहीं सर।
वेरी गुड। अब एक और कॉन्सेप्ट करते हैं दूसरा, लिखो इसका
सर ये, ये Rahu sir, Rahu represent Venus and Mars, इसको नहीं लेने हम लोग?
किस काम के लिए सर? हाँ वो लेना है ना, वो तो लि, वो लिख ही दो, हमने तो बोला आपको लिख दो, कॉपी कर दें, कॉपी, कॉपी कर दें, वो, वो तो लेना ही है Sir, वो तो लेना ही है,
फाइनल। हाँ हाँ वो yes sir, yes sir, yes. हाँ हाँ yes sir, yes
हाँ, उसको कॉपी कर दें।
yes sir.
अब हिरेमठ साहब आप ये क्या करें, अब एक नया पेज ले लें।
Yes sir.
अब जरा हेडिंग लिखिएगा, नया पेज के ऊपर लिखें, लाल पेन से लिखें, rahu और ketu, rahu और ketu किस प्रकार से फल देंगे Rahu और ketu किस प्रकार से फल देंगे जब वह जब वह किसी भाव के सब sub lord बनेंगे, जब वह किसी भाव के sub sub lord बनेंगे या फिर या फिर दशा, भुक्ति, अंतरा, सूक्ष्म एंड प्राणा बनेंगे। हेलो, हाँ जी, हम, हाँ मैं कर रहा हूँ सर, मैं क्लास में हूँ अभी ना, मैं बारह बजे आपसे बात करता हूँ। ओके ओके ओके। तो वो किसी ग्रह के जब आ, हमने क्या लिखा कि वो जब Dasha Lord बनेंगे,
Yes sir, Dasha Lord भुक्ति अंतरा
ठीक है, अंतरा सूक्ष्म या प्राणा बनेंगे।
Yes sir.
अब देखें, हमने पहले अध्ययन किया rahu और ketu का कि वो जब किसी ग्रह के स्टार लॉर्ड, सब लॉर्ड या sub sub lord बनेंगे, कहने का मतलब Involvement-Commitment या फाइनल कंफर्मेशन बनेंगे।
Yes sir.
जब हमने उसको पढ़ना है तो एक अलग रूप से पढ़ना है जो अभी आपको बताया।
Yes sir.
अब rahu और ketu का अध्ययन दूसरे प्रकार से कैसे करेंगे? या तो जब दशा बनेंगे, दशा ग्रह बनेंगे, कोई भी दशा बने, rahu दशा भुक्ति अंतरा, या फिर वो किसी भाव के sub sub lord बनेंगे, उसको पढ़ने का ढंग अलग है, ठीक है, हम उसका अध्ययन कर रहे हैं।
हम्म हम्म। Yes sir. Yes sir. Yes sir.
देखें, कस्पल कुंडली के अंदर हम जो भी प्रोमिसेस पढ़ते हैं वो लगन से लेके बारहवें उसके sub sub lord से पढ़ते हैं।
हाँ सर, हाँ।
तो मैंने अभी डेफिनेशन क्या लिखवाई कि rahu और ketu किस प्रकार से फल देंगे, वो जब किसी भाव के sub sub lord बनेंगे।
हम्म।
ये
हम्म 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 yes sir.
क्यों हमने जो प्रॉमिस पढ़ना है वो sub sub lord से पढ़ना है।
Yes sir.
अब जरा लिखिए, पहले देखें लगन का सब सब क्या है, लगन का अध्ययन करते हैं हम।
Yes sir.
लगन का अध्ययन करेंगे, लिखो ऊपर, लिखो लगन का अध्ययन।
Yes sir.
लगन का sub sub lord क्या है,
Rahu.
लिखें असेंडेंट sub sub lord Rahu करें।
Yes sir.
अब पढ़ने का ढंग सीख रहे हैं हम, कैसे पढ़ेंगे इसको।
हाँ सर।
जैसे दूसरे ग्रहों को अभी पढ़ा आपने, ऐसे पढ़िए। यहां देखिए rahu किस स्टार में है,
मास
लिखो Rahu arrow
मास क्या?
dash
Yes sir.
Rahu Oblique कर दें वीनस ऑब्लिक मार्स, क्योंकि rahu ने वीनस और मार्स का फल देना है,
Rahu. Yes sir. Yes sir.
ठीक है ना। तो अभी आप कर रहे हो Rahu arrow Mars dash Rahu oblique Jupiter oblique Venus dash Saturn.
Yes sir.
Yes sir.
अब देखें
जुपिटर किधर से आए सर? जुपिटर नहीं।
सर, जुपिटर कहाँ लिखा हमने?
हाँ, ओके, हाँ।
सैटर्न लिखा।
सैटर्न, यस, हाँ।
हाँ, अब देखें इसको पढ़ेंगे कैसे। यहाँ देखिए, हमने लगन का सबसे लॉर्ड rahu है, इसका अध्ययन कर रहे हैं।
Yes sir, yes sir, हाँ।
Rahu is in Mars star, हमने ये बोला,
Yes sir,
in Rahu sub and in Saturn sub sub.
Yes sir.
Okay, अब rahu जो है लगन का सबसे लॉर्ड है, वो मंगल के स्टार में। अब मंगल जिन जिन कस्पल पोजीशन में आएगा लिख ले। कहाँ कहाँ देखा था मंगल को अभी आपने? दो में देखा था, लिखो मार्स को दो में देखा आपने, और उसके बाद नौ में देखा, दस और नौ और ग्यारह में देखा।
नौ में
मार्स एक में, दो में,
ग्यारह में।
नौ में और ग्यारह में लिख दो, एक दो नौ ग्यारह लिख दें।
यस यस सर।
अब rahu को कहाँ देखा था आपने?
एक में सर पोजीशन या
ना ना ना, पोजीशन में कहाँ में rahu को पड़ी है ना, कस्पल पोजीशन में कहाँ देखा आपने? वो लिखा है आपने, वहां से कॉपी कर दें।
Sorry sorry sir sorry sorry Rahu Rahu हाँ हाँ sir yes Rahu one four six seven nine one
sir Rahu one four में है तो rahu दो, अच्छा अब यहाँ देखिए छोड़ दें वो, ये, ये हमने बदल दिया। यहाँ देखें rahu एक में है, लिखो rahu के नीचे एक लिखो, दो लिखो,
हाँ।
चार लिखो,
दो चार
छह लिखो, एक दो चार छह,
यस सर
बारह,
बारह
और तीन का रेसिडेंट है, आर तीन कर दो, उसका पीएस है।
यस सर
ठीक है जी। अब rahu ने फल देना है वीनस का।
yes sir यस सर
अब वीनस को देखेंगे, एक में नहीं है, दो में नहीं है, तीन में है वीनस, लिखो तीन में,
यस सर
चार में,
यस सर
सात में,
यस सर
आठ में, नौ में, दस में, ग्यारह में।
यस सर दस यस सर यस सर
तो वीनस यहां यहां आ गया।
यस सर
अब rahu ने फल देना है मंगल का, मंगल अभी देखा आपने, लिख दो
two nine eleven yes sir
one two nine, okay जी।
या
अब rahu ने फाइनल कंफर्मेशन कौन कर रहा है? शनि।
Saturn Shani yes sir
Saturn को देखते हैं हम, देखो यहां देखिए सैटर्न एक में नहीं है, दो में नहीं है, तीन में नहीं है, चार में है, चार में लिख दें सैटर्न।
हाँ। यस चार यस सर चार
फिर पांच में है, पांच कर दें,
यस सर
छह में नहीं है, सात में नहीं है, आठ में नहीं है, नौ में नहीं है, दस में कर दें।
सैटर्न दस में है, ग्यारह में है, बारह में है।
Yes sir. Yes yes sir.
सैटर्न का पोजिशनल स्टेटस है, इसका रेसिडेंट लेंगे ना, देखें रेसिडेंट का
Yes sir. हाँ दस दस दस
दस, वो आया हुआ है पहले।
आए यस सर।
तो शिव जी इस प्रकार पढ़ेंगे हम, हमने लगन के सप्तम लॉर्ड rahu को पढ़ लिया एज अ rahu.
यस हम्म
अब जरा ध्यान दें आगे भाई, अगर लगन का sub sub lord rahu है तो सर लगन का sub sub lord वीनस भी है और लगन का सब सब मंगल भी है।
हम्म। मार्स मार्स भी है यस सर।
क्यों? क्यों?
फिर भी
rahu, rahu जो है वीनस और मंगल को रिप्रेजेंट कर रहा है, उन, उनका प्रतिनिधित्व कर रहा है।
रिप्रेजेंट करता है yes. Yes sir yes sir.
अब लिखिए असेंडेंट के sub sub lord के रूप में लिखिए ascendant SSL is Venus now, लगन का सब सब वीनस है,
Yes sir.
एरो का निशान मारिए।
Yes sir.
वीनस देखिए किस स्टार में है,
Venus in Venus star Jupiter sub Saturn sub
ठीक है, Venus dash Jupiter dash Saturn कर दें।
नहीं sir Venus in Venus Venus Jupiter
हाँ ठीक है, आप ठीक पढ़े, Venus is in Venus star, Jupiter sub and Saturn sub sub.
Saturn sub
अब शिव जी वीनस की कस्पल पोजीशन और रेसिडेंट पोजीशन नोट करिए, कौन कौन सी कस्पल पोजीशन में अपीयर हो रहा है Venus?
Venus three four seven eight
Three four, very good, ten, nine, ten and eleven, बिल्कुल ठीक है।
nine ten eleven. Yes sir.
और वीनस रेसिडेंट कहाँ का है?
Yes sir.
दसवें का वो आ गया है,
आ गए sir yes sir.
ओके। अब वीनस किसके सब में है?
Jupiter
जुपिटर की कस्पल पोजीशन नोट करें सर,
Jupiter is in one Jupiter
ठीक है, एक में है,
Jupiter eight में है।
फिर आठ में है,
वन आठ आठ में है।
हाँ, फिर दस में है।
दस में है।
और जुपिटर रेसिडेंट कहाँ का इसका पीएस है? ग्यारहवें का,
जुपिटर इलेवन सर सॉरी हाँ ग्यारह यस सर.
लिख दे ग्यारह, लिख दे, ओके जी। अब वीनस जो है वो सैटर्न के सब सब में है,
Yes sir. Yes sir.
सैटर्न को नोट करिए इसी प्रकार,
Four five ten eleven twelve.
बहुत बढ़िया। तो अब ये देखिए rahu के रूप में वीनस ने फल दिया लगन के sub sub lord के रूप में।
Yes sir.
भाई rahu जो है, अगर लगन का सब सब rahu है तो लगन का सब सब वीनस भी है।
Yes sir.
क्यों? rahu जो है वो वीनस को रिप्रेजेंट कर रहा है,
Yes sir.
और अगर लगन का सब सब rahu है तो लगन का सब सब लॉर्ड मंगल भी है।
Yes sir. Yes sir.
क्यों? rahu मंगल को भी रिप्रेजेंट कर रहा है।
Yes sir.
अब नीचे लिखे, जहाँ वीनस लिखा वहाँ मंगल लिखे, लगन का सब सब लॉर्ड मंगल।
Mangal
पढ़िए मार्स को कैसे पढ़ेंगे, ये मार्स है, ये देख, एरो
मार्स हाँ हाँ Mars arrow Ketu
लिखें, मार्स एरो ketu. अब ketu आ गया तो क्या करेंगे?
Ketu representative Mars and Mercury.
oblique, हाँ oblique Mars oblique Mercury, dash Mercury dash moon, ठीक है,
Yes sir.
Okay. अब सर मार्स ketu के स्टार में है, ketu की कस्पल पोजीशन नोट करिए कहां कहां है। दोबारा नहीं, यहां देखिए बदल गया, छह में देखें, ketu छह में है।
हाँ
अब ये ना ना, अब सर वो हमने चार्ट बदल दिया ना इसको, अब अब के, इस चार्ट में देखें
Ketu twelve and six twelve and nine. हाँ ओके हाँ yes sir yes sir.
Ketu छह में है केवल और सात में है
Ketu yes sir छः एंड सेवन यस सर.
बस, और कहीं नहीं है। लेकिन ये स्टार लॉर्ड है तो इसका रेसिडेंट देखा जाएगा कौन से भाव, नौ में, छह सात नौ कर दे।
Ketu in ninth house. Yes sir.
अब मंगल अगर ketu के स्टार में है तो मंगल मंगल के स्टार में भी आ गया, मार्स की पोजीशन लिख दें,
Mars two
hmm
Mars two
nine नौ
two nine yes sir two nine two nine eleven yes sir two nine
and eleven, okay लिख दें। okay, अब Mars का पीएस है इसमें, पीएस नहीं है तो रेसिड वो उसका स्टार है तो लिख दें, एक और लिख दें।
yes sir.
अब ketu ने फल देना मरकरी का, मरकरी की पोजीशन लिखें आप,
Mercury Mercury one Mercury Mercury third
okay हाँ तीन चार पांच छ
चार तीन चार पाँच
पांच छ सात
सात
नौ
सात नौ बारह yes sir.
बारह। Mercury resident कहाँ का है
Mercury eleven sir.
लिख दें ग्यारह। तो ये ketu पूरा हो गया, ठीक है।
Yes sir.
अब मंगल के मरकरी के ही सब में है, मरकरी को यहां फिर कॉपी कर दें,
Hmm yes sir.
कर दें जो जो अभी लिखा आपने,
Yes sir.
एक तीन चार पांच सात नौ बारह ग्यारह।
Yes sir. नौ बारह ग्यारह यस सर.
अब मंगल मून के सब सब में है, फाइनल कंफर्मेशन मून कर रहा है।
Yes sir.
अब मून को देखें, मून एक में है,
मून एक में सर moon third
फिर तीन में है, पांच में है, एक तीन पांच सात नौ दस ग्यारह, एक तीन पांच सात नौ दस ग्यारह।
yes sir.
Okay, moon का पीएस नहीं है तो उसका रेसिडेंट देखने की जरूरत नहीं है हमारे को।
Yes yes sir yes sir.
अब जरा ध्यान से सुनिए शिव जी, मेरी तरफ ध्यान दें। देखिए सर, हमने पढ़ा अभी लगन का sub sub lord Rahu है,
Ji हम्म।
हमने पहले राहु एज राहु पढ़ा, भाई जैसे अगर कोई और भी प्लेनेट होता जो इस प्रकार फल दे रहा, हमने राहु को भी ऐसे पढ़ा।
Yes sir.
हमने कहा कि राहु जो है मार्स राहु सैटर्न के माध्यम से फल देगा। क्यों? राहु मंगल के स्टार में, राहु के सब में, सैटर्न के सब सब में।
जी। Yes sir.
ये राहु का काम खत्म हो गया। अब हमने कहा कि अगर लगन का सबसे राहु है तो लगन का सबसे लॉर्ड शुक्र भी है और मंगल भी है।
हम्म। मंगल भी हाँ।
क्यों? राहु इस केस में वीनस और मंगल को रिप्रेजेंट कर रहा है।
Yes sir, yes sir.
फिर हमने लगन के सब सब लॉर्ड के रूप में वीनस को पढ़ा, पूरा प्लेनेट पढ़ा। आपने कस्पल चार्ट में जब भी पढ़ना है पूरा प्लेनेट पढ़ना है, involvement, commitment, final confirmation.
बराबर। Yes sir.
और फिर हमने राहु है ना मंगल पढ़ा, तो जो मंगल है वो केतु मरकरी मून है। अब जरा ध्यान दें, अब हीरे मत सर आपके पास तीन प्लेनेट की इन्वॉल्वमेंट हो गई
Yes. Yes sir.
और तीन प्लेनेट की कमिटमेंट हो गई
हम्म।
और तीन प्लेनेट फाइनल कंफर्मेशन कर रहे हैं, ठीक है ना।
Yes sir.
अब सबसे नीचे इन्वॉल्वमेंट के ऊपर एक से बारह तक जोड़ दें, जो जो हाउस अपीयर हो रहे हैं इन्वॉल्वमेंट लेवल पे।
हम्म।
फिर कमिटमेंट में भी नीचे जोड़ दें एक से बारह तक, और फिर फाइनल कंफर्मेशन में जोड़ दें, टोटल कर दें,
ठीक है सर।
ठीक है ना भाई।
Yes sir.
राहु का स्टार था मंगल और वीनस का स्टार था वीनस और मंगल का स्टार था केतु, है ना।
हम्म।
ये तीन इन्वॉल्वमेंट हो जाएंगे ना।
यस बारह का बारह हो जाएगा सर ये।
हाँ, बारह के बारह जो भी आ रहे हैं लिख दो, जो भी आ रहे हैं, जो मिस होता है उसको छोड़ दें, जो भी आ रहे हैं लिख दो आप,
फोर फोर फाइव किधर भी नहीं है।
कर दें, जोड़ दें इसको,
यस सर। सिक्स किधर भी नहीं है। Seven eight nine ten eleven eleven. Yes sir. One two three four seven eight nine ten eleven.
ठीक ठीक है। अब मान लीजिए सारे हाउसेज आपने लिख दिए, इनकी इन्वॉल्वमेंट हो गई, इनकी कमिटमेंट हो गई और इनकी फाइनल कंफर्मेशन हो गई।
Yes sir.
और सर अगर ये राहु और केतु कोई Dasha Lord बन के आएंगे या भुक्ति या अंतरा बनेंगे तो उनको पढ़ने का ढंग भी यही है।
Yes sir.
तो इसका मतलब आज हमने क्या पढ़ा कि राहु और केतु कस्पल कुंडली में दो प्रकार से फल देंगे। एक तो वो है वो जब किसी ग्रह के इन्वॉल्वमेंट, कमिटमेंट और फाइनल कंफर्मेशन प्लेनेट बनेंगे,
हम्म। हम्म।
और दूसरा नियम है कि वो जब किसी भाव के सब सब लॉर्ड बनेंगे या फिर दशा स्वामी बनेंगे।
हम्म हम्म।
इन दोनों को अलग अलग हमने कर दिया है। ये सर मेरी पुस्तक आपके पास है, मूल सूत्र की पुस्तक है,
है है सर। Yes sir.
जरा खोलिए।
और इसमें हमने दिया हुआ है rahu और ketu का अध्ययन पेज नंबर 32 से 42 तक,
हम्म। हम्म।
ठीक है ना। तो सर इसको आज आपका होमवर्क ये है कि जो मैंने अभी आपको यहाँ पढ़ाया
Yes sir. हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ये सर बिल्कुल इसी प्रकार विद एग्जाम्पल दिया हुआ है, आप काइंडली इसको जरूर पढ़िए 10 पेज,
यस सर।
ठीक है, कि जो भी आपके डाउट हैं सारे निकल जाएंगे, अदरवाइज मैंने सारा आपको यहाँ बता दिया है, लेकिन ये प्रैक्टिस के साथ आएगा।
ठीक है सर, ठीक है।
ओके, खूब प्रैक्टिस करिए इसकी।
हम्म।